यहलो दोस्तों आज की स्वेडियो में हम जानेगी कि हम जब भी किसी के फ्लेट या फिर नीचे अंडरग्राउंड में जाते हैं तो वहां पे फ्लॉर पे यelो कलर के कुछ इस तरह के पट्टे बने होते हैं पट्टे पैंट से किस तरह से बना जाते हो और कौन सा पैंट यूज़ करना चाहिए वो पूरी प्रोसेस मैंने इस वीडियो में दिखाई है तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले जब भी हमें ऐसा कुछ काम करना है फ्लोर के अंदर पैंट करना है तो हम पानी से साप करने के बाद इसके ओपर हमें पैंट करना पैंट करने के लिए यहां पर आप देक्सकतों ने लिया है आगे हम दिखाएंगे कि किस तरह से कौन सा थेनर भी हमने लिया है तो दूस्तों सबसे पहले हैं जब भी हम फ्र्षम परेंट खोलते तो सबसे पहले हमें यह की काम करना होता है कि जो पैंट है उसे अच्छा से मिक्स करना होता है ऑनिकि उसरे अच्छा से इसलाद देना होता है इसलाने क लिग लकड़ी है फिर कुछ याजीन आ लाने कर सकते हो इसे आप पतला करने के लिए थीनर ही यूज़ करना ही आप बात ध्यान में रखना है दोस्तों आप जिख सकते हो कितना गाड़ा है अभी हम इसके अंदर आपको दिखाएंगी एक लिटर के अंदर तकरीबन यह 800 ml जितना थीनर चला जाता है तभी यह हमारे गन में या फिर ब्रस में चलाने लायक हो जाता है मैंने गन से यूज़ किया है इलक्रिक गन यूज़ करके मैंने आपको यह देखाया है पूरा काम करके अगर आप ब्रस से करोगे तो 600 यह 700 ml आपको एक लिटर में धिनर डालना ही पड़ेगा इस से आप अच्छे से पहले यह की लाइन में कैसे रहेगे आगे जाके आड़ा टेडे ना हो उसके लिए मैंने सब प्रॉपर तरीके से बताया है तो सबसे पहले मैंने जो कलर है उसे गन के अंदर अच्छे से डाल दिया है डालने के बाद उसे अच्छे से हम टाइट करेंगे और दोस्तों यह गन के प्लाइवूड के तीन पीस में रखेंगे और एक पीस में जो करने के लिए रखेंगे जैसे कि आप यहां पर देख सकते हों कोने से स्ब्से करने के इससे कलर करने हैं एक कोट अगर आप लगाना चाहते हो तो कलर को ठीक रखना ताकि जो आपकी चो कलर है वो अच्छे से बैठ पाई हो और कहीं पर असना लगे कि नीचे का फ्लोर दिख रहा है आप जेख सकते हो यह कितनी स्ट्रेट लाइन के साथ इस तरह से वर्क होता है अभी मैंने जैसे आपको बता है मैंने एकजेट नाप लेने के लिए यहाप पर दो लकड़ी का यूज किया था और एक आप जेख सकते हो पकड़ के खड़ा है तो इसके बाद मैं आपको बता हूँगा मैं लकड़ी को किस तरह से एकजेट माप लेता हूँ और आप भी ऐसे ने सकते हो अगर आपके घर पे यजिए चीमा करएंध खुट करना वह तो इसे छाप से कर सकते हैं फिर पातना हुए तो आपके लिए तो बहॊत बढ़या होगा कि यह तरींगा हर sis करता है is तो एक पट्टा में से लाइन से वहां पर रखा और घ्यक्त सकते हों को सब्सक्राइब अध्याया बाज़ोने की वहां परहे लाइनाब साफ हो थोड़ा मोट आया फिर थोड़ा पतला लाइन आ रहे सेमी लाइन पुरे सट्सक्राइब यहां पर देख सकते हो पुरी इतना लंबा कंट आट फिट का आपने साइज लिया था उस हिसाब से हमने पूरा कवरेज बनाया था और ये बॉक्स के अंदर आप आसाने से टू विलर या फिर फॉर विलर कितनी भी लंबी हो आरम से आ जाती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही ये वीडियो पसंद आया है आपको तो को प्लेस लाइक करना अपने दोस्तों के साथ सेर करना और हो सकते चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना तो बस यह था दोस्तों आगे आप क्या देखना चाहते हैं वह में कमेंट करके बताना हम उसके उपर पूरी कौसिस करें कि वीडियो लाए तो दोस्तों मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए बाइबाय अपना ध्यान रखना